देखो पुराने जमाने में क्या बोला गया कि जिस इंसान के अंदर ब्लेक बाइल है तो वो कैसा होगा वो गरम गरम होगा वो होट होगा ठीक है सिंपल सी बात है अब होट होगा तो मतलब क्या है उसको बार बार फीवर होगा बुखार होगा ठीक है ये पुराने जमाने की से कि बंख Our सकता है अब नेक्स्ट बढ़ते आगे वह सिंपल सी चीज इन paling डिसी क्या होती है non-infectious, infectious मतलब एक दूसरे से फैल्टी है और non-infectious एक दूसरे से नहीं फैल्टी वो simple सी बाते हैं, पांचमी क्लास वाले ठीक है, अब इत देखो, अपनी NCRT में disease कौन सी दी हुई है, bacterial कौन सी है, typhide pneumonia, dysentery, plague diptheria, अब जो detail में पढ़ना है अपने typhide pneumonia क्या बारे में, क्योंकि इनका सिर्फ नाम लिख है viral कौन सी common called zucam AIDS और protozone कौन सी malaria and amoebiasis, fungi कौन सी ringworms, ठीक है, अब ये सारी सबको याद रजाती हैं, बड़ जो आपको भूलेंगी जो confuse करेंगी, वो है ये helminthic disease है ना, question आ जाए कि helminthic disease कौन सी है, तो कौन सी ascariuses and philariuses अब देखो, typhoid, typhoid किस वज़े से होता है, salmonela typhi, एक bacteria है जिसका नाम है salmonela typhi, इसकी वज़े से typhoid होता है, simple सी बात है अब याद क्या रखना है, typhoid कहां entry मारता है, ये salmonela typhi जो bacteria है, कहां पे entry मारता है small intestine में entry मारता है small intestine में entry मारेगा, तो typhoid अपने को हो जाएगा, अब typhoid हो जाएगा तो अपने अंदर क्या है, symptom आएंगे कौन से symptom, सब को पता है कि तेज बुखार होता है, typhoid में weakness कमजोरी आती है, stomach पें small intestine में ये effect कर रहा है तो simple सी बात है, पेट में दर्द तो होगा और क्या होगा, सिर में दर्द भी होगा और क्या है, constipation, constipation आपको पता ही है क्या होता है loss of appetite मतलब भूख कम लगेगी अब देखो, अब क्या है कुछ cases में, कुछ cases में, देखो ये तो normal symptom है, normal हाना, मेरे को भी death भी हो सकते है, कुछ cases में ठीक है, अब next है, इसके लिए इसको check करने के लिए कौन सा test किया जाता है confirmed by Vidal test, Vidal test हम पता लगा सकते हैं, कि किसी को typhoid है या नहीं, ठीक है अब ये Mary melon थी, Mary melon, typhoid Mary भी इसको बोला गया, क्यों बोला गया, क्यों कि इसको क्याए, सिंपल सा यह है, कि ये एक cook थी, और इसको typhoid था, अब cook थी, तो ये लोगों को खाना खिलाती रही खाना खिलाती रही, इसको typhoid था, तो typhoid भी खिलाती रही, तो इसने typhoid फेला दिया, ठीक है, ये सिंपल सी बात अलवियोलाई, ओफ लंग्स, अना, अब निमूनिया में क्या होता है, अलवियोलाई के अंदर क्या है, फ्लूड भर जाता है, अब अलवियोलाई के अंदर जब फ्लूड भर जाएगा, तो सिंपल सी बात है, अलवियोलाई, अच्छे से काम नहीं कर पाएंगे अब alveoli अच्छी से काम नहीं करेंगे तो respiratory problems होंगी ठीक है और इसके symptom क्या है fever बुखार होगा चिल से ठंड लगेगी कफ खासी होगी headache सर में दर्द होगा ठीक है और severe cases में क्या होता है lips lips hot and nails hot और जो नाखून है वो क्या है bluish पढ़ जाते है नीले पढ़ जाते है ठीक है अब यहां पर एक बात याद रखेंगे pneumonia ने किसको effect किया है alveoli of lungs को effect किया ठीक है यह बात यहाद रखेंगे next common cold common cold है अपना normal सर्दी जुखाम है जुखाम normal किसकी वज़े से होता है rhinovirus की वज़े से होता है rhinovirus एक group of virus है rhinovirus एक group of virus है ठीक है अब common cold किसको effect करता है nose को नाक को और respiratory passage को अब याद रखने लायक बात क्या है कि pneumonia किसको effect कर रहा था but common cold जुखाम है वो lungs तक नहीं पहुचता वो alveoli को effect नहीं करता वो सिर्फ upper area जैसे कि nose नाक होगी respiratory passage होगी सिर्फ इसको effect करता है ठीक है इसलिए कम dangerous है ठीक हो यह तीन साथ दिन में जुखाम आपको पता है यह तीन साथ दिन में ठीक होई जाता अपना next is ascarious नाम से पता ल intestinal parasite याद करो टाइफाइड कहां पे था small intestine में निमूनिया कहां पे alveoli of lungs में और common cold कहां पे अपर respiratory passage nose में ठीक है और इसके रिए सिस कहां पे intestinal parasite और इसके symptom क्या है internal bleeding muscular pain fever बुखार एनीमिया खुन की कमी blockage of intestinal passage अब next है elephantiasis या इसका दूसरा नाम है philariasis यह किस वज़े से होती है वुचिरेरिया वुचिरेरिया मलाई या वुचिरेरिया बैन क्रॉफ्ट की वज़े से यह होती है इसमें होता क्या है इसमें देखो ऐसी आद रखना elephantiasis सबको पता ही होता है वैसे तो elephant मतलब हा हाथी जैसा प्यार हो जाएगा यूजरी क्या होता है यूजरी इसमें lower limb lower limb यानि पैरों में जो lymphatic vessel है वो एक तरीके से याद रख लो ब्लोग हो जाती है या उसमें inflammation पैर में पूरी हो जाती है तो elephant यानि हाथी जैसा पैर हो जाता है बस खतम है यहाँ पर याद रखने ल नाम है अमीवियासे का ही दूसरा नाम है अमीविक डिसेंट्री ठीक है नाम से पता लग रहे कि इसकी वज़े से होगा ant amoeba histoletica और ant amoeba histoletica क्या होता है protozone हमने प्रोटिस्टा वाले पॉर्शन में भी पढ़ा है कि प्रोटोजोन में ही आते हैं जो भी अपने अमीबाव अमीबाव है ठीक है, नेक्स है कि कहाँ पे क्या एफेक्ट होगा, लार्ज इंटेस्टाइन एफेक्ट होगी, ठीक है, एसकेरियसिस कहाँ पे था क्या याद रखना है, एंटेस्टाइन में और अमीबिासिस कहाँ पे, लार्ज इंटेस्टाइन में सिम्टम क्या है, कॉंस्टी पेशन देको इंटेस्टाइन को एफेक्ट करना है, लार्ज इंटेस्टाइन को तो यही है, पेट से रिलेटिड याएंगे चुल्स विद एक्सेस मीउकस एंड बलड गलोट्स यह यहां पर कोश्चन पूछे जाने लायक बात है कि स्टूल्स विद एक्सेस म्यूकस एंड बलड कलोट्स किसमें होता है अमीबियासेज में, ठीक है, नेक्स है, मेकेनिकल केरियर इसका क्या है, हाउस फ्लाइए, आपको याद रखना है, अमीबियासेज में, मेकेनिकल केरियर क्या है, हाउस फ्लाइए, ठीक है, ठीक है, नेक्स हम करते है, रिंग वॉम्स, रिंग वॉम्स क्या है, फंजाई की दाद, खाज, खुजली वही होगी, dry, scaly, lesion, various parts, कहां-कहां पे skin, पे nails में, scalp में, तो पता ही है ना क्या होगा इसमें दाद खाज खुजली टीवी में एड भी आती है intense itching खुजली खुजली होगी और heat and moisture है वो फंजाई को grow करने में help करती हैं ये भी सब को पता ही होगा अब हम करने वाले हैं malaria तो malaria में पहले हम याद करने वाला portion complete कर लेते हैं फिर हम कर लेंगे समझने वाला falciparum अब falciparum पर मैंने red color का star लगाया है क्यों लगाया है क्योंकि ये malignant malaria cause करता है मतलब जो सबसे dangerous malaria होता है वो falciparum cause करता है ठीक है और क्या female एनफलीज का लेना देना होता है mosquito का कैसे होता है वो हम आगे देख लेंगे सबको पता ही होता है इसमें दो host चाहिए human और mosquito और आपको पता है मेरा सारा काम manual है तो diagram थोड़ा उल्टा सीधा हो गया पर कोई दिक्कत नहीं है ठीक है देखो simple है यहां से हम शुरू करेंगे बिल्कुल simple कि किसी आदमी को मच्छर ने काटा हम यहां से शुरू करेंगे और अपनी cycle complete करेंगे देखो किसी मनुष्य को एक मच मच्छर क्या करेएगा अब उस मनुष्य के अंदर क्या है ? यह मच्छर क्या क्या करेगा Idaho इस मनुष्य के अंदर स्पोरोजोईट्स रिलीज कर देगा अब यह स्पोरोजोईट्स क्या होंगे बलड के थुरू कहां पहुंच जाएंगे लीवर में पहुंच जाएंगे अब लीवर है तो लीवर में क्या होंगी लीवर की सेल्स होंगी तो लीवर के सेल्स के अंदर ये स्पोरोजोइट्स क्या है एंट्री मार गए देखो ये लीवर की सेल्स है इनके अंदर एंट्री मार गए और लीवर की cells के अंदर ये sporojoids क्या करेंगे asexually reproduce करेंगे तो simple सी बात है एक cell के अंदर अगर ये sporojoids reproduction करते जाएंगे मतलब अपना number बढ़ाते जाएंगे तो एक time तो ऐसा आएगा ना कि वो cell की तो limit है ना cell का जो space है वो limited है तो ये अंदर divide करते जा रहे हैं तो एक time पर क्या करेंगे ये cell को क्या करतेंगे blast कर देंगे burst कर देंगे एक तरीके से वो cell फट जाएगी वो cell blast जब करेंगी तो क्या sporojoids क्या है बाहर release होंगे अब ये sporojoids जो release हुए ये blood के थूँ blood में आ जाएंगे और blood में ये किसको target करेंगे RBC red blood cell को target करेंगे और बिल्कुल बिल्कुल जैसे liver cell के साथ इन्होंने जो कारिया करम किया था वो ही ये RBC के साथ करेंगे कि उनके अंदर आ जाएंगे फिर asexually reproduce करेंगे अब asexually reproduce और उस जब RBC में होती है तो यहाँ पे याद रखना है यहाँ पे हमें symptom दिखने को मिलते हैं जैसे cycles of fever बार बार बुखार होगा और बाकी के symptom अब जैसे liver cell blast कर गी थी वैसे ही RBC भी क्या करेंगी एक time पे blast कर जाएंगे क्योंकि इनका space भी तो limited है इनके अंदर यह division होती जा रही है तो क्या होगा यह blast कर जाएंगी तो RBC से बाहर निकलेंगे तो बाकी की जितनी RBC बजी ना यह बाकी RBC को भी अब infect कर देंगे अब अब धान रखने लायक बात क्या है कि बाकी की जब RBC को इनने infect किया तो वहाँ पे क्या है वहाँ पे अपनी बनेंगी क्या sexual stages हाना male gametocyte और female gametocyte बनेंगे ठीक है यहाँ पे male gametocyte और female gametocyte कहां RBC में अपने बन चुके हैं ठीक है अब देखो अब यह human के अंदर बन चुके हैं इस मनुष्य के अंदर यह बन चुके हैं अब देखों अब कोई मच्छर आया और उसने इसको काटा हाना कोई मच्छर आया कोई दूसरा मच्छर आया उसने इसको काटा तो वो इनको गमीटो साइट्स को क्या है बलड मील के तुरू हाना मच्छर तो क्या करता है खून पीता है तो खून के तुरू बलड के तुरू इन गेमीटोसाइट्स को उठा ले जाएगा, ठीक है, उन गेमीटोसाइट्स को उठा ले जाएगा, ठीक है, अब ये बलड इसके लिए तो खाना है, मच्छर के लिए तो बिचारे के लिए तो एक खाना कहां जाएगा, इसके गट में जाएगा, अब इसके गट में, मॉस्क और sporogiets बने अब यह sporogiets कहाँ आ जाएंगे उस mosquito के इस mosquito कहाँ जाएंगे यह saliva में आ जाएंगे saliva slavery gland में आ जाएंगे अब यह जिसकेद इंसान को दूसरे इंसान को काटे गा इसके सलाइवा में क्या हैं, अब यह किसी दूसरे इंसान को काटेगा, तो स्पोरोजोइट्स उसमें रिलीस करतेगा, और सेम साइकल रिपीट होती जाएगी, अब यहां कोश्चन के, मैं जो कोश्चन पूछे जा सकते हैं, वो बता देता हूँ, वो बता देता हूँ, यह स्पोरोजोइट्स कहां पे होंगे, यह सलाइवा में माईग्रेट, सलाइवरी ग्लैंड में माईग्रेट करेंगे, ठीक है, मैं फिर से रिपीट करता हूँ, कोश्चन कहां पूछे जाएंगे, लीवर में कैसी ए सेक्शुल रिप्रोड़क्शन, और सेक्शुल में होगी, ठीक है, यह अपनी याद रखेंगे, अब देखो, इम्म्यूनिटी दो टाइप की होती है, इन्नेट एंड एक्वायर, देखो, इन्नेट होती है, बाइबर्थ, मतलब हम पैदा हुए, हमें वो मिली, एक्वायर मतलब हमने दुनिया में आके एक्वायर की, बताई, पी टू, सी टू, अब ये पी टू क्या है, पी टू मतलब है, फिजिकल, फिजिकल एंड फिजियोलोजिकल, और सी टू क्या है, इन्नेट इम्म्यूनिटी की मैंने ट्रिक बताई, पी टू, सी टू, पी टू मतलब फिजिकल, फिजियोलोजिकल, सी टू मतलब सिक्रीशन को डाल दे ना कहां physiological में एसीएल सलाइवा हाँ एसीटिक सलाइवा क्या है एसेडिक और टीर्स यूरीन भी अपना एसेडिक है और इसमें fever भी याद रख ले न सेललर में क्या है सेललर में अपनी सेल सा जाएंगी जैसे कि न्यूट्रोफिल सब्सक्रास अंदर और इंटर्फैरों इंटर फैरों इंटर्फैरों यहां पर आएंगे और इंटर्फैरों क्या होते हैं यह मैं आपको आगे बता दूँ कैंसर में आपना बिल्कुल क्लियर हो जाएगा ठिक है next step फिर acquired अब नेकसे एक्वायर इम्मुनिटी दो टाइब की एक्टिव पैसे एक्टिव और पैसी नाम से पता लग एक्टिव मतलब हमने खुद बनाई पैसी उम्हें कहीं और से मिली हमने खुद नहीं बनाई तो उसे जुखाम उस वाइरस के खिलाफ मेरे अंदर नचुरली एंटी अब नेक्स देखो एक्वायर इम्म्यून रिस्पॉंस जो है वो दो टाइब का होता है एक हुमोरल एक सेल मेडियेटिड अब हुमोरल नाम से पता लग रहा है मतलब ये बलड में होगा देखो सिंपल सी बात है इसमें आपको याद कितनी बाते रखनी है कि हुमोरल में क्या बनती है अपने पास एंटी बोडी बनती है और एंटी बोडी कहां बनेंगी बलड मे बनेंगी तो इसलिए इसको बोल दिया हमने humoral बोल दिया humoral जो response होता है उसमें दो दो cells का लेना देना होता है B lymphocyte, T lymphocyte, B lymphocytes क्या बनेंगी antibody की formation करेंगी B lymphocyte क्या करेंगी antibody की formation करेंगी और T lymphocyte क्या करेंगी B-lymphο-said کی मदद करेंगी T-lymphoside B-lymphoside की मदद करेंगी antibody बनाने hymoral में क्या है blood में है पहली बात दूसरी बात इसमें antibody बनेगी थीसरी बात antibody कौन बनाएगा B-lymphoside बनाएगी चोथी बात T-lymphoside क्या करेंगी B-lymphoside की कुछ आ जाए कि मानलो किसी को kidney transplant हुई है तो उसके उसमें किसका लेना देना होता है cell mediated immunity का लेना देना होता है यह यह T lymphocyte का लेना देना होता है ठीक है अब हम थोड़ी structure जो NCRT में दो है antibody की देख लेते हैं antibody क्या होती है एक तरीके से protein ही होती है antibody भी एक तरीके से protein ही होता है यह polypeptide chain होती है antibody यह एक antibody है इसमें 4 polypeptide chain है देखो एक दो तीन चार और देखने से ही पता लग रहा है कि दो light chain है देखो यह वाली है कि दो light chain और दो यह बड़ी-बड़ी क्या है heavy chain है अब antibody है तो simple सी बात है इसमें antigen binding site होगी यह अपनी antigen binding site यहां दिखाई हुई है और इसमें याद रखने लायक बात क्या है कि इसमें disulfide bonds बहुत जाता होते है अब antibody भी बहुत तरीके की होती है मैं इसमें simple सी आपको ट्रिक बता हुआ बहुत अच्छी ट्रिक बता हुआ कौनसी कौनसी antibody होती है । इनको sequence में कैसे याद रखना है या तो गामडे याद रख लो ठीक है IgG जो है वो सबसे जादा होती है फिर उसे कम IgA फिर M फिर D फिर E हना यह क्या है abundance का order है कि कौन कितनी जादा होती है ठीक है अब इनकी trick को कैसे याद रखने है कि कि किसका क्या function है IgG सबसे जादा है मतलब इसकी population सबसे जादा है P for population P for placenta मतलब placenta को कौन सी cross करेगी IgG next है IgA देखो A alphabetical order देखो A, B, C, D, E, F, G इसमें क्या है A जो है अपना first letter है A जो है अपना first letter है मतलब यह first milk में use होगी first milk में मतलब first milk क्या होता है अपना kolostrum होता है तो kolostrum के अंदर कौन सी होगी IgA next M, M से याद रख लिना मोटा या मोटी हना मोटा या मोटी मतलब यह सबसे heaviest होती है यह pentamon होती है सबसे heaviest कौन सी है M हना क्योंकि यह मोटा या मोटी है simple trick है next decibel अपनी trick है decibel decibel आपको पता है डीबी decibel D से अपने को याद आएगा IgD और B से अपने को याद आएगा B lymphocyte तो D का लेना देना होता है B lymphocyte के साथ next है E, E को हम highlight कर देंगे E के साथ E के साथ जो allergy में जो E आता है उसके साथ इसको match करा देंगे allergy के अंदर जो E आता है उसको हम E के साथ match करा देंगे मतलब IgE का लेना देना होता है किसके साथ है Allergy के साथ Next हम करते है lymphoid organs की बात lymphoid organs हमारे पास दो टाइप के Primary and Secondary Primary कौन से कौन से Bone, Marrow and Thymus Secondary में बहुत सारे आ जाएंगे Spleen, lymph nodes, tonsils, pair pages, appendices अब इनके function याद करते हैं देखो simple सी बात है जो Primary lymphoid organ है वो है आपका coaching institute, coaching center और जो secondary lymphoid organ है वो है आपका NEET का exam hall मेरी बात समझो जो Primary lymphoid organ है वो है क्या है अपना coaching institute है या school है, या coaching center है या online coaching है, जो भी है और secondary lymphoid organ क्या है अपना NEET का exam hall मतलब क्या है Primary lymphoid organ में जो lymphocytes है, वो क्या है मैच्चोर होंगी, डिफ्रेंशेट होंगी, मतलब क्या है, अपनी fight के लिए, अपनी लड़ाई के लिए, यहाँ पे त्यारी करेंगी, और यहाँ कहा है, site of interaction, मतलब यहाँ पे actual लड़ाई करेंगी, ठीक है, simple सी वात है, हम neat की त्यारी करेंगी, तो neat की हम पूरे साल कहाँ प तो पहले मैं आपको बता देता हूं कि AIDS के बारे में हमें याद क्या रखना है, फिर हम कर लेंगे समझने वाला portion, सबसे पहले AIDS की full form, acquired immunodeficiency syndrome, खतब, फर्स्ट reported, मतलब पहली बार कब report हुआ, AIDS 1981 NCRD में लिखा हुआ है, अब AIDS होने का reason, मतलब इसका कारण क्या है, तो इसका कारण है, HIV यानि human immunodeficiency virus, अब HIV जो वाइरस होता है, वो किस group का वाइरस है, वो retrovirus ग्रूप का वाइरस है, अब यहाँ पर ध्यान देने, common cold में क्या था, rhinovirus, यहाँ पर क्या है retro, AIDS का है retro, और common cold का है rhino, ठीके, इसमें confused होंगे, देखो, rhino का मतलब होता है, ना कहना, nose के related, तो वो common cold जुखाम वाला, ठीके, अब AIDS में क्या-क्या effect होता है, macrophages and T lymphocyte effect होती है, अब एक समें बहुत अच्छा question होता है, कि HIV factory की तरह कौन काम करता है, macrophages, HIV factory की तरह काम करते है, अब AIDS का diagnostic test क्या है, ELISA, Enzymed Linked Linked Immunosorbate, असे, Enzymed Linked Linked Immunosorbate असे, ठीके, अब एक full form यहाँ पर आपको याद रखने है, NACO NACO, National AIDS Control Organization, तो यह याद करने वारा पाट हो क्या, आप देख लेते हैं, कि इसमें समझने वारा portion क्या है, अब देखो, यह पूरा डाइग्राम समझते हैं, ठीके, यहाँ पर अपने पास यह है, Retrovirus, अब वाइरस है, तो हमें पता है, वाइ प्रोटीन कोट प्रेजेंट है, ठीके, अब देखो, इस Retrovirus ने एक Animal Cell को क्या कर दिया, इनफेक्ट कर दिया, मतलब क्या है, यह जो वाइरस का RNA है, यह इस Animal Cell के अंदर क्या है, यह इंट्रोड्यूस हो चुका है, ठीके, अब क्या होगा, Reverse Transcription से इस RNA से DNA बनेगा, ठीके, बहुत सारे बचे कंफ्यूस होगे, याद करो, Transcription के अंदर क्या होता है, हम DNA से क्या बनाते हैं, RNA बनाते हैं, तो सिंपल सी वाद है, Reverse Transcription में क्या होगा, RNA से क्या बनेगा, DNA, यह यहाँ पे Viral DNA अपना बन चुका है, अब यह Viral DNA क्या है, जो इस, यह Animal Cell थी, इसके क्या है, एक तरीके से Genome में Entry मार जाएगा, मतलब इसके DNA में Entry मार जाएगा, और इसके साथ चिपक जाएगा, तो जैसे जैसे यह DNA बहुत करेगा, वैसे वैसे यह वाला भी बहुत करेगा, मतलब यह Replication भी करेगा, फिर यह Transcription शो भी करेगा, अब सिंपल सी बात है, यहाँ पे तो ट्रांस्क्रिप्शन भी शोग करेगा, तो ट्रांस्क्रिप्शन में अपना क्या होदा है, DNA से RNA बनता है, मतलब क्या है, फिर से उस DNA से RNA बन जाएगा, मतलब ये वाला अपना फिर से यहां बनके तयार है, पर फरक क्या है, ये इसके साथ रेप्लिकेट करेगा, मतलब multiple copies बनाएगा multiple बहुत सारी ठीक है यहीं बहुत सारे बनेगे यहीं तो था कि एक एक वायरस का आया RNA आया और उसने प्रोटीन कोट आ जाएगा तो बिल्कुल same ऐसा बन गया ठीक है अब यह बहुत सारे बन जाएंगे तो यह simple सी बात है बहुत सारी cells को यह infect कर सकते हैं ठीक है तो यह अपना simple सा था अब हम start करने वाले हैं cancer ठीक है बिल्कुल अराम से समझेंगे कोई भी दिक्कत नहीं आएगी ठीक है यह अपनी body की normal cells है यह अपनी body की normal cells है तो अपनी body की normal cells एक property शो करती है जिसका नाम है contact inhibition अब नाम से ही पता लग रहा है contact मतलब जो cell आपस में contact में होंगी वो inhibition करेंगी मतलब एक दूसरे का inhibition करेंगी मतलब जो cell आपस में contact में है वो एक दूसरे की growth को inhibit करेंगी ठीक है बट बट अगर किसी रीजन से कुछ cell में some cells कुछ cell में contact inhibition की property क्या हो जाए खतम हो जाए लूज हो जाए तो क्या है वो growth inhibit नहीं हो पाएगी मतलब यह क्या करेंगी rapidly divide करेंगी अब rapidly divide करेंगी तो क्या होगा masses of cell बन जाएंगे ना cell के क्या बन जाएंगे masses बन जाएंगे एक तरीकी से rapidly divide करेंगी तो इन ही masses of cells को हम क्या बोल देते हैं tumor बोल देते हैं बिल्कुल clear है ना कि cancer cell क्या होती है ऐसी cells जो contact inhibition की property lose कर चुकी है और वो rapidly divide करेंगी अब यह cancer cell divide कर करके divide कर करके divide कर करके cell के masses जैसे बना देंगे ना गुच्छे जैसे बना देंगी और इन ही masses of cells को हम बोलते हैं tumor अब tumor हमारे पास दो टाइप का होता है एक benign tumor एक malignant tumor देको benign tumor के बारे में आपको याद रखना है कि benign tumor जहां पे हुआ मालो किसी की neck में हुआ तो neck में रह जाएगा किसी के हाथ में हुआ तो हाथ में रह जाएगा किसी के brain में हुआ तो brain में रह जाएगा मतलब जहां पे हुआ वहीं पे रह जाएगा original location पे यह do not spread मतलब एक दूसरी जगा पे फैलता नहीं है हाना अब यह दूसरी जगाओं पर फैलता नहीं है इक जगाओ पर रहता है इसका डेमेज भी क्या है कम है नेक्स्ट मैलीगनेंट ट्यूमर तो उसके उल्टा यह क्या है spread through blood, मतलब एक जगह से दूसरी जगह पे body में blood के through ये फैल जाता है, और इसी property को हम क्या बोलते है, metastasis बोलते हैं, ठीक है, अब वो ये cell divide, rapidly cell divide करेंगी, तो simple सी बात है, cell इतनी जल्दी जल्दी divide करेंगी, तो खाने पीने की तो कमी हो जाएगी, तो खाने पीने का nutrients के लिए क्या होगा, competition होगा, अब ये एक दूसरी जगह पे फैलता है, ये highly damaging है, बिनाइन ट्यूमर क्या था, थोड़ा कम नुकसान करता है, little damaging क्योंकि वो फैलता नहीं है, और ये फैल जाता है, तो ये highly damaging है, ठीक है, next देखो, देखो, ये normal cell है, ये cancer cell में convert हो सकते हैं, किस वज़ करके cancer cell बन सकती है, कुछ agents की वज़य से, अब इन agents को क्या बोलते हैं, carcinogen, simple, simple सी वात है, ऐसे agents, ऐसे agents जो cancer cause करते हैं, उनी को हम बोल देते हैं, क्या carcinogen बोल देते हैं, next देखो, cancer causing virus को हम क्या बोलते हैं, oncogenic virus, देखो, जहाँ पे onco word देख जाए, आपको, आप hospital में भी देखना, जहाँ पे onco word देख जाए, मतलब क्या है, उसका cancer मतलब है, देखो, onco, अब बिल्कुल नाम से कुछ भी याद ने करेंगे, onco मतलब cancer, genic मतलब produce करने वाला virus, simple, खतम, ठीक है, अब onco genic virus के अंदर एक gene होता है, viral onco gene, इसको अभी कुछ भी याद ने करना, देख कुछ भी अपने याद ने किया, अब एक होता है, cellular या proto onco gene, देखो, ये एक तरीके से ऐसे याद रखो, proto मतलब ये अभी inactive है, onco, onco मतलब cancer causing gene, but वो अभी proto मतलब वो अभी inactive है, अगर ये, अगर ये activate हो जाए, तो ये क्या cause कर देगा, अपना cancer cause कर सकता है, ठीक है, अब NCRT में लिखा हुए, पर मैं यहाँ पर आपको याद करने वाली बाते बता दूँगा, जहां से question पूछे जा सकते, बायो अप्सी एंड हिस्टो पैथोलोजिकल स्टी ये तो सभी को करी लेंगे, ठीक है, रेडियोग्राफी यूज होती है, CT scan यूज होता है, MRI यूज होत of internal organ, x-ray का यूज करके किसमे CT scan में, मैं फिर से repeat करता हूँ, 3D image of internal organ, x-ray का यूज करके किसमे CT scan में, magnetic resonance imaging, इसमें कुछ भी याद नहीं करना है, simple सी बात है, strong magnetic field, magnetic field का यूज करेंगे, but यहाँ पर याद करने लायक बात क्या है, कि magnetic resonance imaging में, यानि MRI में हम non-ionizing radiation यूज करते हैं, यह यहाँ पर, पहली याद करने वाली बात हमने क्या की थी, CT scan की full form आपको भूल सकती है, computed tomography, MRI की सबको याद रहा कि, दूसरी बात क्या, CT scan में, CT scan में 3D image of internal organ मिलती है, x-ray का यूज करके, दूसरी बात, तीसरी बात, MRI में non-ionizing radiation अपने यूज कीती है, अब यह लास्ट बात, antibodies against cancer specific agent, देखो, cancer को हमें detect करना है, तो सिम्मल सिवात है, cancer को हमें detect करना है, तो हमारी body में, हमारी body में, cancer के खिलाफ क्या बनी हूँ, cancer का जो antigen आएगा, उसके खिलाफ क्या बनी होंगी, एंटी बनी हो जब हमारी body में कुछ foreign, कुछ खतरनाक, कुछ entry लिया होगा, तो इस तरीके से हम पहचान सकते हैं, ठीक है, treatment of cancer, इसमें आपको कोई दिक्कत ने आएगी, इसमें कुछ ऐसी याद करने वाली बात खास नहीं है, surgery, radiation therapy, immunotherapy, यह सबको पता ही होती है, radiation therapy, अब यहाँ पे एक य for example की मेरा यहाँ पे दिल्ली में cancer फैल जुक है, तो दिल्ली के आसपास का जो area है, उनका खयाल रखा जाएगा, radiation therapy के द्वारा, chemo therapeutic drug में क्या है, cancerous cell को यह मारेगी, यह simple सी बात है, chemo therapeutic drug है, तो drug को हम मारने के लिए use करेंगे, side effect सबको पता होता है, cancer में, cancer की दवाई से side effect यूराद सिंग का की हमने देखा था, और कौन सी movie थी पता नी, वो hair loss हो जाता है, anemia हो जाता है, तो hair loss का सब को पता ही होता है, अब most cancer में क्या लिखाब है कि cancer, mostly cancers को ठीक करने के लिए इन तीनों का combination हम use करते है, surgery भी, radio therapy भी, और chemo therapy भी, combination ठीक है, अब यह अलफा interferon, activate immune system, यह हमने पड़े थे, कहां पे, innate immunity में पड़े थे, कि देखो, कोई भी वाइरस है, अपने अंदर कोई भी वाइरस है, मानलो, वो cancer cause कर रहा है, तो उस वाइरस के खिलाफ, उस वाइरस के खिलाफ क्या है, alpha interferon अपने release होए जाए, अब alpha interferon क्या करेंगे, उस वाइरस के खिल है, ह से महारास्टर, और P, O से post office, महारास्टर का post office, अब देखो, M से हमारे पास आया morphine, H से हमारे पास आया heroin, P से हमारे पास आया paper, seminiferum, और O से हमारे पास आया opioids, अब देखो, opioids के बारे में जो भी दिया हुए, आप NCRT में चेक करो, आपकी सारी confusion दूर हुई की नहीं, अब next है cannabinoids, देखो cannabinoids का plant तो इसके नाम से ही हो जाएगा, cannabinoids के नाम से ही हो गया, cannabinoids स्टाइवा, यह इसका plant हो गया, जहां से cannabinoids हमें मिलते हैं, अब इसमें बात करते हैं, आगे की trick, तो बहुत simple trick है, कि कान पे मारना चाहिए, अगर आशीष चरस गांजा लेत है, तो आशीष अगर चरस गांजा लेता है, तो उसके कान पे मारना चाहिए, यही अपनी simple trick है, कान पे मारना चाहिए, अगर आशीष चरस गांजा लेता है, तो कान से हमारे पास आया, cannabinoids, मारना से आया, marijuana, आशीष से आया, हशीष, और चरस गांजा से direct आजाएंग अब इसका दूसरा नाम है cocaine, अब ये कौन से plant से मिलता है, तो वो भी नाम से हो जाएगा, erythrozylem coca, तो coca से coca ये भी match हो गया, ये भी complete हो गया, अब next देखो, दो वर्ड आपस में similar है, coca और dopa, बोल के देखो एक बार, coca dopa, coca dopa, अब dopa से क्या है हमारे पास, dopamine, मतलब जो coca है, या cocaine है, वो dopamine के साथ interfere करता है, ncrt में लिखा हो है, तो ये हमारा complete हो गया, coca, अब last है hallucinating plants, इसकी simple सी trick है, happy birthday, ठीक है, happy birthday, hbd, h से हमारे पास आया hallucinating plants, b से आया belladona, मतलब atropa belladona, और d से हमारे पास आया dhatoura, क्या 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 आया।